अखिलेश ने कही ऐसी बात, जल भुनकर राख हो गए केशव। अखिलेश ने मोदी योगी पर साधा निशाना तो केशव ने उसे मान लिया नाक का सवाल। अखिलेश ने केशव की राजनीति को अपने शब्दों से कर दिया ध्वस्त। अखिलेश ने जो कहा उससे लगा केशव पस्त हो गए। Uttar Pradesh की नौ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाला है। इसको लेकर कई दिनों से सपा और BJP में वार पलटवार के साथ ही पोस्टर वार भी चल रहा है। लेकिन अब एक बार फिर यूपी की राजनीति में केशव प्रसाद मौर्य बनाम अखिलेश यादव की राजनीति गर्मा गई। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने BJP की राजनीति को जब डिकोड किया तो पता नहीं क्यों केशव प्रसाद मौर्य अखिलेश से भिड़ने के लिए आ गए। हालांकि इन दोनों ही नेताओं का एक दूसरे पर वार पलटवार करने का दौर कोई नया नहीं है। ये दोनों ही नेता कभी एक दूसरे पर कटाक्ष करने का मौका नहीं छोड़ते। अखिलेश यादव ने कहा, उनका नकारात्मक नारा उनकी निराशा, नाकामी का प्रतीक है। इस नारे ने साबित कर दिया है कि उनकी जो गिनती के 10% मतदाता बचे हैं, अब वो भी खिसकने के कगार पर हैं। इसीलिए ये उनको डराकर एक करने की कोशिश में जुटे हैं, लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं। नकारात्मक नारे का असर भी होता है। दरअसल इस निराश नारे के आने के बाद उनके बचे खुचे समर्थक ये सोचकर और भी निराश हैं कि जिन्हें हम ताकतवर समझ रहे थे वो तो सत्ता में रहकर भी कमजोर ही बातें कर रहे हैं। जिस आदर्श राज्य की कल्पना हमारे देश की में की जाती है उसके आधार में अभय होता है, भय नहीं। ये सच है कि भयभीत ही भय बेचता है, क्योंकि जिसके पास जो होगा वो वही बेचेगा। देश के इतिहास में ये नारा निकृष्टतम नारे के रूप में दर्ज होगा और उनके राजनीतिक पतन के अंतिम अध्याय के रूप में आखिरी शाब्दिक कील सा साबित होगा। देश और समाज के हित में उन्हें अपनी नकारात्मक नजर और नजरिए के साथ अपने सलाहकार भी बदल लेने चाहिए। ये उनके लिए भी हितकर साबित होगा। एक अच्छी सलाह ये है कि पाले तो अच्छे विचार पालें और आस्तीन को खुला रखें, साथ ही बाहों को भी, इसी में उनकी भलाई है। सकारात्मक समाज का है आज का, नहीं चाहिए भाजपा। नकारात्मक नारा उनकी निराशा, नाकामी का प्रतीक। इस पर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य गुस्से से तिलमिला गए। अखिलेश पर निशाना साधते हुए कहते हैं, सपा प्रमुख श्री अखिलेश यादव का पीडीए असल में एक छलावा है, एक पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक का नहीं बल्कि परिवारवाद, दंगाई, अपराधी का गठबंधन है। दूसरी ओर भाजपा का पीडीए है प्रगति, विकास और सुशासन। भाजपा ने सुशासन और भ्रष्टाचार मुक्त भारत के अपने संकल्प को दृढ़ता से निभाते हुए विकास के पथ पर देश को आगे बढ़ाया है। अब जनता जानती है कि असली पीडीए कौन लेकर आया, जो देश की तरक्की में यकीन रखता है और वो जो केवल झूठे नारों में। अब केशव प्रसाद मौर्य के इस बयान पर अखिलेश की ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई तो वो और गुस्से में आ गए। उन्होंने एक्स पर एक और पोस्ट करते हुए लिखा, श्री अखिलेश यादव का पीडीए असल में परिवार डेवलपमेंट एजेंसी है। नाम तो गरीबों, पिछड़ों और दलितों का, असल मकसद सिर्फ अपने परिवार का विस्तार करना है। असलियत में टिकटों की लिस्ट आएगी तो बस चाचा भतीजे और करीबी ही नजर आते हैं। सपा ने ग्राम सभा से लेकर लोकसभा तक परिवारवाद का झंडा इतिहास और वर्तमान दोनों तक है।
दूसरी ओर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, जो लाखों गैर राजनीतिक परिवारों के युवाओं को ग्राम सभा से लेकर लोकसभा तक में शामिल कर परिवारवाद के दलदल से लोकतंत्र की बुनियाद मजबूत कर रहे हैं। सपा का पीडीए का मतलब सिर्फ परिवार का विकास, भाजपा का लक्ष्य लोकतंत्र का विस्तार। परिवार मॉडल और विकास मॉडल का फर्क जनता समझ रही है। अब keshavprasadmaurya के इस बयान पर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव की ओर से कोई रिएक्शन नहीं आया। अखिलेश एक तरह से keshavprasadmaurya को इग्नोर कर रहे हैं। एक तरह से अखिलेश बता रहे हैं उनके राजनीतिक बोल उनके लिए कोई मायने नहीं रखते।